So hey guys, it's me Akash and you are watching Sky Infotech YouTube channel. दोस्तों, अगर आप भी यहाँ पर इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं एंड यहाँ पर आप भी इंस्टाग्राम पर अपनी स्टोरी को ज़रूर लगाते होंगे। दोस्तों यहाँ पर ऐसे में आपका जो इंस्टाग्राम पर स्टोरी है वो सिर्फ 24 घंटे के लिए विजिबल होता है। 24 घंटे बाद यहाँ पर व्हाट्सएप की तरह इंस्टाग्राम पर भी आपका स्टोरी यहाँ पर हट जाता होगा। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्हें पता होता है कि कैसे हम यहाँ पर अपने यहाँ पर स्टोरी को हाईलाइट कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर एक सेक्शन बन के आता है जिसमें कि यहाँ पर हमारा जो भी स्टोरी होता है वो हमेशा यानी कि लाइफ टाइम के लिए हाईलाइट हो जाता है। कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं सारी स्टोरी हाईलाइट हो रही है एंड यहाँ पर बताया जा रहा है कि कौन सा स्टोरी किस चीज़ पर है, क्या है क्या नहीं है। एंड यहाँ पर जैसे आप यूट्यूब पर एक थंबनेल अपलोड करते हैं उसी तरीके से आप भी यहाँ पर अपने स्टोरी में एक थंबनेल अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हर स्टोरी के पीछे यहाँ पर एक अलग सा थंबनेल है। तो उसे यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर इंस्टाग्राम पर स्टोरी अपलोड कर सकते हैं एंड स्टोरी वो लाइफ टाइम स्टोरी होने वाला है। 24 घंटे के बाद वो हटेगा नहीं, आपके यहाँ पर प्रोफाइल में हमेशा हाईलाइट रहने वाला है। एंड यहाँ पर आप अलग अलग कैटेगरी बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर मेरा यूट्यूब चैनल है एंड यहाँ पर यूट्यूब चैनल मेरे 2000 सब्सक्राइबर पूरे हुए, तो मैं उसे यहाँ पर हाईलाइट करना चाहता हूँ, तो वो मैं कैसे करूँगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मैं करके दिखाऊंगा। एंड ये भी दिखाऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर एक थंबनेल भी उसके लिए अलग से अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर यूट्यूब में अपलोड करते हैं वैसे ही आप यहाँ पर अपनी स्टोरी पर भी एक थंबनेल अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आप लोगों को अपना पहले प्रोफाइल दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं सिर्फ एक पोस्ट है एंड यहाँ पर कोई भी पोस्ट नहीं है। एंड यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी अभी स्टोरी अवेलेबल नहीं है। तो आप लोगों के सामने यहाँ पर लाइव में करके दिखाऊंगा। ये मेरा नया प्रोफाइल है तो इसमें यहाँ पर मैं सारी चीज़ों को करके दिखाऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर स्टोरी अपना हाईलाइट कर सकते हैं। तो उससे यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपकी ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब जैसा कि दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर वीडियो में हमें एक स्टोरी अपलोड करना होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक स्टोरी अपलोड किया जिसमें कि यहाँ पर मैंने बताया कि मैंने यहाँ पर 2K subscribers YouTube पर कंप्लीट हो गए हैं। तो यहाँ पर इस तरीके का मैंने एक स्टोरी क्रिएट कर लिया। स्टोरी क्रिएट अब कर लेने के बाद अब आपको क्या करना है वो अब मैं आप लोगों को यहाँ पर समझा देता हूँ। तो सिंपली आप लोगों को यहाँ पर अपने स्टोरी पर चले आना है। स्टोरी पर जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे पर एक हाईलाइट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको हाईलाइट वाले ऑप्शन पर चले आना है। हाईलाइट पर जाने के बाद अब आपको यहाँ पर लिखना है कुछ। तो यहाँ पर जैसे कि मैं लिख देता हूँ यूट्यूब, ठीक है, मैं यूट्यूब से रिलेटेड बना रहा हूँ तो यहाँ पर मैं यूट्यूब लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ऐड पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड पर तो यहाँ पर ये डन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर डन पर क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको अपने प्रोफाइल पर जाना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मैं आप अपने प्रोफाइल पर आया, यहाँ पर देखिए दिखाई दे रहा है कि मैंने यहाँ पर अपना खुद का हाईलाइट बना लिया है। यानी कि 24 घंटे बाद स्टोरी तो हट जाएगा, लेकिन यहाँ पर अब ये नहीं हटने वाला। जो भी मेरे प्रोफाइल पर विजिट करेगा उसे यहाँ पर यह हाईलाइट दिखाई देगा। देख सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब लिखा हुआ है एंड यहाँ पर 2K दिखाई देगा।
अब दोस्तों यहाँ पर आप भी YouTube की तरह इसमें कैसे अलग से एक थंबनेल ऐड कर सकते हैं, अब मैं वो आप लोगों को बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अलग से आप थंबनेल ऐड करने के लिए अब आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर हाईलाइट स्टोरी पर टैप करना है। टैप करके यहाँ पर 3 डॉट वाले ऑप्शन पर जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पर एडिट हाईलाइट पर चले आना है। जैसे यहाँ पर आप एडिट हाईलाइट पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक एडिट कवर का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। सिंपली आप लोगों को कवर पर टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे की तरफ एक गैलरी का ऑप्शन मिलेगा, आपको गैलरी वाले ऑप्शन पर जाना है एंड यहाँ से आप जो भी फोटो ऐड करना चाहें आपको वो फोटो लेकर के आना है। दोस्तों यहाँ पर आप जिस भी कवर को लगाना चाहते हैं वो आपको वहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके साइज को अपने हिसाब से सेट कर लेना है। कर लेने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ डन का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। जैसे आप डन पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको एक और बार डन पर क्लिक करना है, जिसके बाद यहाँ पर ये देखिए इसमें सेट हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं हाईलाइट में दिखाई दे रहा है नीचे यूट्यूब एंड यहाँ पर देख सकते हैं एक प्रोफाइल फोटो भी दिखाई दे रहा है। उसके बाद यहाँ पर जब अंदर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मेरा स्टोरी दिखाई देगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने प्रोफाइल पर डायरेक्ट अपनी किसी भी चीज़ को हाईलाइट कर सकते हैं लाइफ टाइम के लिए। एंड यहाँ पर जो भी आप स्टोरी डालेंगे वो 24 घंटे के लिए सिर्फ रहता है। तो ऐसे में यहाँ पर आपके प्रोफाइल पर जो भी विजिट करेगा उसको आपकी सारी यहाँ पर जो भी हाईलाइट चीज़ें होंगी वो यहाँ पर ऐसे ही थंबनेल के साथ दिखाई देंगे एंड यहाँ पर जो भी चीज़ आपने लिखा है वो भी दिखाई देगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।